सबसे पहले आप premanand ji maharaj की ये वीडियो देखिए।
अगर हम वो शेयर बाजार कर लेते हैं तो
इस वीडियो में Shri Premanand ji Maharaj कह रहे हैं, जिनकी मैं बहुत इज्जत करता हूं, कि अगर आप शेयर बाजार कर लेते हैं जिसमें सुना है कि जुआ जैसा ही है और इसमें हार जीत हो सकती है।
हमें लगता है कि जिसमें हार जीत वाली ये सब बातें हैं, अगर आप हार गए तो आपका चिंतन, जीत गए तो और लोभ बढ़ेगा खेलने का। कई लोग तो डबल के चक्कर में सिंगल भी गंवा देते हैं।
उनका ये कहना जुआ के हिसाब से तो बिल्कुल सही है, बट विद ड्यू रिस्पेक्ट उन्होंने इस बात को share market को जुआ समझकर कहा है, क्योंकि उन्होंने ये भी कहा है,
पता नहीं कि शेयर बाजार किसे कहते हैं, पर लगता है कुछ जुआ जैसा ही है, ना हो तो भगवान जाने।
तो देखो stock market जुआ है ये बात कुछ हद तक तो सही है, लेकिन stock market से पैसे कमाने के ना बहुत सारे तरीके होते हैं। आप stock market पे Invest कर सकते हैं, trading कर सकते हैं, और trading भी बहुत सारी तरीके की होती है। जैसे आप स्टॉक्स में intraday trading कर सकते हैं, ऑप्शंस trading कर सकते हैं, swing trading कर सकते हैं। तो क्योंकि stock market से पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके होते हैं, तो पूरी तरह से stock market को जुआ नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये जुआ कब बन जाता है उसके बारे में आज हम समझेंगे और कौन सा सही तरीका है stock market से पैसा कमाने का ये भी जानेंगे। तो stock market से पैसे कमाने का जो सबसे कॉमन तरीका होता है वो होता है इन्वेस्टिंग। तो देखो इन्वेस्टिंग 99.99% केसेस में जुआ नहीं है, क्योंकि जब आप किसी कंपनी के शेयर खरीदते हैं तो इसका मतलब है कि आप उस कंपनी में एक हिस्सा खरीद रहे हैं। अब अगर उस कंपनी को प्रॉफिट होगा तो लॉन्ग टर्म में आपको भी प्रॉफिट होगा, अगर उस कंपनी को लॉस होगा तो क्योंकि आपने उसका एक हिस्सा खरीद रखा है तो आपको भी लॉस होगा। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे मान लो आपका दोस्त एक दुकान शुरू करना चाहता है जिसमें उसे कुछ पैसों की जरूरत है, तो आप लगभग 20% पैसा उसको दे देते हैं और बोलते हैं कि अगर तेरे बिजनेस में प्रॉफिट होगा तो उस प्रॉफिट का 20% मेरा होगा और अगर लॉस होगा तो उसका 20% मेरा होगा। तो एक तरह से आपने उसके बिजनेस का 20% शेयर खरीद लिया है। तो ये जुआ इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें आपने एक बिजनेस में पैसा लगाया है जो कि कोई प्रोडक्ट या फिर सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, उसमें बहुत सारे स्किलफुल लोग काम कर रहे हैं और उस बिजनेस से जो प्रॉफिट हो रहा है उसका ही एक हिस्सा आपको मिल रहा है। इसके अलावा जब आप एक कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं ना, तो आप उसके एक हिस्से के ओनर तो बन जाते हैं, बट इस ओनर बनने से आपको बहुत सारे राइट्स भी मिलते हैं। जैसे अगर कंपनी को कोई एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो जाएगा तो उसमें भी आपका हक होता है जिसको कंपनी डिविडेंड की फॉर्म में आपको देती है। इसके अलावा अगर कभी उस कंपनी में कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना होता है तो आपके पास वोटिंग राइट्स भी होते हैं। और इसमें अगर उस कंपनी को कभी लॉस भी होता है तो इसमें ऐसा नहीं है कि आपका सारा पैसा डूब जाएगा, आपको थोड़ा बहुत लॉस हो सकता है और अगर उस कंपनी को थोड़ा बहुत प्रॉफिट होगा तो आपको भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो सकता है। बहुत रेयरेस्ट ही केस होते हैं जिसमें आपका पूरा पैसा डूबता है, जबकि जुए के केस में आपके पास कोई राइट्स नहीं होते हैं, वो कोई बिजनेस नहीं है और उसमें या तो आप पैसे कमाते हैं या फिर आपका सारा पैसा डूब जाता है। इसके बाद नेक्स्ट रीजन है कि जब आप जुआ खेलते हैं तो वहां पर आपके जीतने के जो चांसेस होते हैं वो पूरी तरह से लक पर डिपेंडेंट होते हैं।
जैसे एक कॉइन को टॉस करने पर हेड आएगा या टेल, ये पूरी तरह से लक पर डिपेंड करता है। जबकि इन्वेस्टिंग बहुत सोच समझकर और रिसर्च के साथ की जाती है और इसमें आप एक कंपनी का business analysis, sectoral analysis, financial analysis करने के बाद उसमें Invest करते हैं। नेक्स्ट, जब आप जुआ खेलते हैं तो वहां पर आप अपने रिस्क को मैनेज नहीं कर सकते, जबकि इन्वेस्टिंग में जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ एक कंपनी में Invest करें। आपके पास जो पैसा है उसको आप मल्टीपल कंपनीज में Invest कर सकते हैं, जिससे मान लीजिए एक कंपनी में आपको लॉस होता है तो दूसरी कंपनी में आपको ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है, जिससे आप अपने रिस्क को डाइवर्सिफाई करके मिनिमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट है कि जुए में अगर आप कमाओगे तो दूसरा डुबाएगा और अगर आप डुबाओगे तो दूसरा कमाएगा। जबकि इन्वेस्टिंग में हो सकता है कि आपने एक कंपनी का शेयर सौ रुपए में खरीदा, आपने उसे डेढ़ सौ में बेच दिया, अगले ने डेढ़ सौ में खरीदा, उसने दो सौ में बेच दिया, फिर किसी ने दो सौ में खरीदा, उसने तीन सौ में बेचा, एंड सो ऑन। यानी इन्वेस्टिंग में हो सकता है कि सारे के सारे कमाएं। अब यहां पर आप कह सकते हो कि देखो Invest करने में रिस्क है, और अगर रिस्क है तो इसका मतलब ये जुआ ही हुआ। तो देखो रिस्क तो अपना बिजनेस शुरू करने में भी होता है, तो उसको तो जुआ नहीं कहा जा सकता, और share market में भी तो आप एक बिजनेस में ही पैसा Invest कर रहे हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि उस बिजनेस को आप रन नहीं करते हैं, आपकी जगह पर एक्सपर्ट्स उस बिजनेस को रन कर रहे हैं। और अगर आप अपने रिस्क को और कम करना चाहते हैं तो आप Mutual Funds में Invest कर सकते हैं, जहां पर प्रोफेशनल्स आपके पैसे को अलग-अलग कंपनीज में Invest करते हैं, जिससे रिस्क कम हो जाता है। और अगर और भी सेफ चलना चाहते हो तो आप इंडेक्स फंड में Invest कर सकते हो, जिसमें जैसा हमारे देश का stock market परफॉर्म करेगा आपका जो पैसा है वो भी उस हिसाब से ग्रो करेगा। और इवन इंडेक्स फंड में तो आपका जो पैसा है वो इंडिया की टॉप कंपनीज जैसे रिलायंस, टीसीएस, इनमें Invest किया जाता है, जो कि काफी ज्यादा स्टेबल है। और अगर आप इंडेक्स फंड के रिटर्न्स देखोगे तो उसने लॉन्ग टर्म में 12 से 14% के रिटर्न्स दिए हैं। मतलब लॉन्ग टर्म में ओवरऑल stock market ने पैसा कमाया है, डुबाया नहीं है। तो इससे प्रूफ होता है कि इन्वेस्टिंग 99.99% केसेस में जुआ नहीं है। 0.1% केस में वो जुआ तब बन जाता है जब आप बिना किसी रिसर्च के किसी भी शेयर को खरीद लेते हैं और आप किस्मत के भरोसे बैठे होते हैं, और सिर्फ इसको ही जुआ कहा जा सकता है। अब ये तो इन्वेस्टिंग की बात थी जो कि देखकर लगता है कि हाँ जुआ नहीं है, लेकिन अगर trading की बात करें तो ये तो थोड़ा बहुत जुआ जैसा नजर आता है। लेकिन ये trading है क्या? तो देखो trading में आप शेयर की प्राइस में जो फ्लक्चुएशंस आते रहते हैं ना, थोड़ा बढ़ता है घटता है, उसको कैच करने की कोशिश करते हैं और उससे प्रॉफिट कमाने की कोशिश करते हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आजकल आपने देखा कि सोना सस्ता हो रहा है तो आपने खरीद लिया, जैसे ही सोने की प्राइस बढ़ी आपने बेच दिया, फिर दिखाई दिया कि आजकल फिर सस्ता हो गया है, फिर खरीद लिया, बढ़ गई तो फिर बेच दिया। तो देखो ये इन्वेस्टिंग से ज्यादा रिस्की तो है, लेकिन इसको भी पूरी तरह से जुआ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि यहां पर भी आप एक प्रॉपर एनालिसिस करके ही ट्रेड में एंटर करते हो। अब भले ही यहां पर आप उस पूरे बिजनेस का एनालिसिस नहीं करते हो, लेकिन आप उसकी डिमांड और सप्लाई का एनालिसिस करते हो। बट ये जो trading है ये कई तरह की होती है, जिसमें सबसे पहले अगर intraday trading की बात करें तो इसमें आप वही शेयर्स जो कि आप इन्वेस्टिंग में खरीद रहे थे उनको बस कम दामों में मार्जिन लेकर खरीदते हैं और एक ही दिन के अंदर उससे प्रॉफिट कमाने की कोशिश करते हैं। अब इसमें भी जरूरी नहीं है कि आप कमा रहे हैं तो दूसरा डुबा रहा है, क्योंकि हो सकता है कि आपने एक शेयर सौ रुपए की प्राइस में खरीदा, उसको 105 में बेचा, दूसरे ने 105 में खरीदा, उसने 107 में बेचा, तीसरे ने 107 में खरीदा, उसने 110 में बेचा। तो यानी जब आप शेयर्स में intraday trading कर रहे हैं तो वहां पर भी सभी लोग कमा सकते हैं। खैर प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी गलती की वजह से या फिर गलत रिसर्च करने के कारण लॉस भी करवाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली सब भी कमा सकते हैं। लेकिन अगर option trading की बात करें तो वो एक जीरो सम गेम होता है, जिसमें एक कमाएगा तो दूसरा डुबाएगा। तो अगर आंख बंद करके stock market में किसी चीज को जुआ कहना है बिना कुछ सोचे समझे, तो फिर आप option trading को कह सकते हैं। लेकिन अगर ध्यान से देखोगे तो वो भी जुआ नहीं है, क्योंकि इसका मेनली यूज हेजिंग करने के लिए किया जाता है, जिसमें अगर मान लो आपको एक कंपनी के शेयर्स में लॉस हो रहा है तो आप उसका पुट ऑप्शन बाय करके यहां से प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं और इससे आपका जो लॉस होगा वो मिनिमाइज हो सकता है। तो trading भी एक्चुअल में जुआ नहीं है, लेकिन यहां पर आपको एक सच और फैक्ट वाली बात बताऊंगा कि बहुत सारे लोग trading को जुआ की तरह ही खेलते हैं, क्योंकि वो बिना सोचे समझे, बिना किसी रिसर्च के अपना पैसा किसी भी ट्रेड में लगा लेते हैं। उसके बाद क्योंकि उन्होंने कोई रिसर्च की ही नहीं है तो या तो प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा, और ऐसे में उनको लॉस हो जाता है तो उन्हें लगता है कि यह तो जुआ ही है। अब यहां पर सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि जब stock market जुआ नहीं है तो फिर सब इसको जुआ क्यों बोलते हैं? तो देखो, stock market की ना इमेज ही ऐसी बनाई गई है कि यहां तो बस लोग पैसा लेकर आते हैं और उनका पैसा डूब जाता है, जिसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीजन होता है मूवीज। अगर कभी किसी मूवी में राइटर को यह दिखाना हो कि एक हीरो बहुत अमीर था लेकिन अचानक से वो गरीब हो गया, तो उसमें यह दिखाया जाता है कि उसने share market में पैसे लगाए थे और एक ही दिन में उसको सारा नुकसान हो गया। बट ये प्रैक्टिकली बहुत ही रेयर केस में हो सकता है और वो भी उस हीरो ने आंख बंद करके पैसे लगाए होंगे, इसीलिए वो सारा पैसा एक बारी में डूब गया होगा। लेकिन ये सब चीजें आपको मूवीज में नहीं बताई जाती हैं। तो अगर आप अच्छे से रिसर्च करके सिर्फ एक नहीं काफी सारे स्टॉक्स में Invest करके अपना एक पोर्टफोलियो बनाते हो और उसके बाद पेशेंस रखते हो तो आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। इवन stock market से कितना पैसा कमाया जा सकता है इसका मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। तो एक व्यक्ति है मोहम्मद अनवर, जिन्होंने 1980 में एक कंपनी में दस हजार रुपए Invest किए थे और आज उस दस हजार रुपए की वैल्यू 800 करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। और जिस कंपनी की मैं बात कर रहा हूं उस कंपनी का नाम है विप्रो। इनके बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो आपको यहां पर एक वीडियो दिख रही होगी, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। आप देखो, बहुत पॉजिटिव बातें बता दी हैं, तो ये बताना भी मेरी जिम्मेदारी है कि ऐसा नहीं है कि हर कोई stock market से पैसे कमाता है। Stock market में पास्ट में बहुत सारे स्कैम भी हो चुके हैं, जैसे हर्षद मेहता स्कैम हुआ था जिसके बाद stock market बहुत ज्यादा गिर गया था, लेकिन उसके बाद भी stock market रिकवर हुआ। ईयर 2000 के आसपास भी डॉट कॉम क्रैश आया था, उस टाइम पर भी मार्केट गिरा था लेकिन बाद में रिकवर हो गया। 2008 में एक बहुत बड़ा मार्केट क्रैश आया था, लेकिन उसके बाद भी मार्केट रिकवर हुआ। और 2020 में भी कोरोना की वजह से मार्केट बहुत ज्यादा गिरे थे, लेकिन बाद में फिर रिकवर हुए। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि stock market इतना भी बुरा नहीं है जितना उसको दिखाया जाता है, और जुआ तो बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर आपको भी stock market से कम रिस्क लेकर पैसा कमाना है तो जो बातें मैं आपको बता रहा हूं आपको इन बातों को ध्यान से समझना है। लेकिन उससे पहले वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हो सकता है कि हमारी वीडियो आपको दोबारा कभी रिकमेंड ही ना हो। तो सबसे पहले अगर आपको stock market से पैसे कमाने हैं तो उसके बारे में अच्छे से सीखो, समझो। अगर बिना सोचे समझे किसी भी चीज में चले जाओगे तो वहां पर नुकसान होने के चांसेस ज्यादा होंगे, और सोच समझकर सीख के जाओगे तो वहां पर प्रॉफिट होने के चांसेस ज्यादा होंगे। वैसे अगर आप stock market में Invest करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ अपने मोबाइल फोन से ही शेयर खरीद भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं। बस इसके लिए आपको एक डीमैट अकाउंट चाहिए होता है। तो अगर आपके पास अपना डीमैट अकाउंट नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दे रखा है, वहां से आप अपना बिल्कुल FREE Demat अकाउंट खुलवा सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। और अगर आपको stock market के बारे में सीखना है ना, तो इसके ऊपर हमने एक बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक का कोर्स बना रखा है जो कि इन्वेस्टिंग के ऊपर है। इसके अलावा हमने Mutual Fund का भी एक कोर्स बना रखा है जिनको आप हमारे ऐप Neeraj joshi पर बाय कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है, या फिर आप प्ले स्टोर से भी हमारे ऐप Neeraj joshi को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब आप stock market के बारे में सीख लेंगे, आपने अपना डीमैट अकाउंट भी खुलवा लिया है, उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो होगा stock market में अपनी शुरुआत करना। तो शुरुआत क्या हमें इन्वेस्टिंग से करनी चाहिए या फिर trading से करनी चाहिए? तो देखिए, मेरा ओपिनियन है कि आपको अभी stock market के बारे में ज्यादा नहीं पता है, तो शुरुआत में थोड़ा इन्वेस्टिंग के बारे में सीखो और उससे अपनी शुरुआत करो। और इन्वेस्टिंग को तो आप पार्ट टाइम भी कर सकते हो, आप अपनी जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, साथ में आपने कुछ पैसा जो आप एफडी में रखने वाले थे, कुछ पैसा एफडी में भी रखना चाहिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके पास कुछ ऐसा पैसा है जिस पे आप थोड़ा ज्यादा रिस्क ले सकते हो, ज्यादा रिटर्न्स के लिए, तो उस पैसे को आप stock market में Invest कर सकते हो। अब stock market से पैसे कमाने के लिए जो तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज होगी वो होगा पेशेंस, क्योंकि stock market ना कभी भी इस तरीके से डायरेक्टली बढ़ता नहीं है। वहां पर वो कभी बढ़ेगा, कभी थोड़ा गिरेगा, फिर बढ़ेगा, फिर थोड़ा गिरेगा। तो अगर आपने एक बार किसी शेयर को खरीद लिया है तो समझिए कि उसमें आपको थोड़ा बहुत लॉस भी दिख सकता है और बाद में वो रिकवर हो सकता है। बस उस कंपनी के फंडामेंटल्स में या बिजनेस में कोई कमी नहीं आनी चाहिए और वो आपको रिसर्च करते रहना होगा। नेक्स्ट, जब भी आप पैसा Invest करते हैं तो वहां पर बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप अपना सारा पैसा सिर्फ एक कंपनी में Invest ना करें, क्योंकि कितनी ही बड़ी से बड़ी कंपनी हो, कोई गारंटी नहीं है कि वो कंपनी आगे चलकर लॉस में नहीं जाएगी। इसलिए आपका जो भी पैसा है उस पैसे को आप कम से कम 10 से 12 स्टॉक्स में डिवाइड कीजिए। इससे अगर आपका एनालिसिस थोड़ा बहुत गलत भी निकलता है और 3-4 कंपनीज में आपको लॉस हो जाता है, तो बाकी कंपनीज में, क्योंकि आपने रिसर्च किया है, तो बाकी कंपनीज में जो प्रॉफिट होगा उससे आपका जो लॉस होगा वो एडजस्ट हो जाएगा और ओवरऑल आप प्रॉफिट में रहेंगे। अब देखिए, जब मैंने आपको stock market के बारे में इतनी पॉजिटिव चीजें बताई हैं तो ये बताना भी मेरी जिम्मेदारी है कि stock market में रिस्क होता है। आप पैसा कमा भी सकते हैं तो नुकसान भी हो सकता है। तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो सिर्फ वही पैसा Invest करें जिस पैसे के ऊपर आप रिस्क ले सकते हैं। और कभी भी, जैसा premanand ji maharaj ने कहा है,
जीत गए तो और लोभ बढ़ेगा खेलने का।
क्योंकि लालच कभी खत्म नहीं होता और चाहे कितना भी आपको भरोसा हो, कभी भी लोन लेकर इन्वेस्टमेंट या trading मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
FREE Demat अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है और अगर आप share market के बारे में बिल्कुल बेसिक से सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। धन्यवाद।